आप में से ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो एक परफेक्ट रिश्ता चाहते हैं, एक Perfect Life Partner चाहते हैं, जो ये चाहते हैं कि उनकी ज़िंदगी में जो इंसान आए ना, उसके साथ में आप हमेशा खुश रहो, वो बहुत अच्छा होना चाहिए, समझदार होना चाहिए, आपको सपोर्ट करने वाला होना चाहिए, वो झगड़ालू ना हो, वो अग्रेसिव ना हो और you know ऐसा रिश्ता आप दोनों का हो कि आप पूरी ज़िंदगी बहुत अच्छे से बिताएं। I am sure आपकी ये इच्छा होगी और लगभग सभी की ये इच्छा होती है। अगर आप भी एक ऐसा life partner ढूंढ रहे हैं अपने लिए, तो उस तलाश से पहले कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझ लेनी चाहिए एक अच्छे पार्टनर के लिए। देखिए दोस्तों, हर एक इंसान एक Perfect Life Partner चाहता है, लेकिन इस चीज़ को नहीं समझता कि परफेक्शन जैसी चीज़ इस दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करती। इस दुनिया में हर एक इंसान के अंदर कमियां हैं, हर एक इंसान के अंदर बुराइयां हैं, हर एक इंसान में कुछ फ्लॉज हैं, कुछ में ज़्यादा हैं, कुछ में कम है, बस इतना ही फ़र्क होता है। लेकिन परफेक्ट इंसान आपको इस दुनिया में, इस धरती के ऊपर नहीं मिलेगा। तो जो परफेक्ट इंसान की तलाश है, एक तो वो कंसेप्ट ख़त्म कर दीजिए अपने दिमाग में। दूसरी चीज़ जो आपको समझनी है कि बहुत सारे लोग हैं जिनकी लाइफ में कोई ना कोई एक ऐसा कपल होगा जो बहुत खूबसूरत कपल होगा, जिनमें बहुत ज़्यादा प्यार होगा, बहुत अंडरस्टैंडिंग होगी और आप भी वैसा ही life partner अपनी ज़िंदगी में चाहते होंगे। तो एक चीज़ को समझिए, जब आप उस कपल को पास से ऑब्जर्व करेंगे ना, तो आपको ये समझ में आएगा कि वो जो कपल है ना, उसने उस रिश्ते में बहुत ज़्यादा टाइम दिया है, बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाए हैं। उनमें भी झगड़े होते हैं, वो भी झगड़ते हैं, लड़ाई करते हैं, तू तू मैं मैं करते हैं और घंटों तक बात नहीं करते, एक दूसरे की तरफ पीठ करके सो जाते हैं, एक दूसरे को ब्लेम करते हैं, लेकिन उनके रिश्ते की खूबसूरती इस चीज़ में है कि वो कोई भी झगड़ा बहुत ज़्यादा नहीं खींचते, एक ना एक समझदारी दिखा के सॉरी बोल देता है। उनके रिश्ते की खूबसूरती इस चीज़ में है कि वो एक दूसरे की कमियों को अवॉइड करते हैं। उनके रिश्ते की खूबसूरती इस चीज़ में है कि वो प्यार को ज़्यादा अहमियत देते हैं। उनके रिश्ते की खूबसूरती इस चीज़ में है कि वो लोग एक दूसरे को बहुत अच्छे से समझते हैं। उनमें इस चीज़ की अंडरस्टैंडिंग है कि उनके लिए जो मैटर करता है वो सामने वाला इंसान करता है, उसकी कमियां मैटर नहीं करती हैं। उनके बीच में ईगो नहीं आती। और जब भी कोई आप बहुत खूबसूरत सा रिश्ता देखते हो ना, तो एक चीज़ हमेशा याद रखना कि दोनों ने उस रिश्ते को खूबसूरत बनाने के लिए टाइम दिया होता है। मीन्स कि आपको कभी भी ज़िंदगी में एक Perfect Life Partner नहीं मिलने वाला। जो भी आपको मिलेगा उसमें कुछ तो खूबियां होंगी, लेकिन कुछ कमियां भी हंड्रेड परसेंट होंगी।
आपके रिश्ते की खूबसूरती इस पर होगी कि आप उसकी कमियों को कितना अवॉइड करते हो, जो कमियां आप अवॉइड नहीं कर सकते उनको कैसे उसको समझाते हो, कैसे अपने आप के बारे में उसको समझाते हो, कैसे उसे समझते हो, कैसे आप लोग अपने बीच के झगड़े को जल्दी से जल्दी सुलझा लेते हो, कितना ज़्यादा आप अपनी ईगो को अवॉइड करते हो। इन सब चीज़ों के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपका रिश्ता कितना ज़्यादा खूबसूरत होगा, कितना ज़्यादा गहरा होगा। और दूसरी चीज़ जो आपको याद रखनी चाहिए कि इतना सब रिश्ते में तब आता है जब एक बहुत अच्छा खासा टाइम आप किसी के साथ में बिता लेते हो। इतनी मैच्योरिटी होना, इतनी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग होना, इतना ज़्यादा you know ego से फ्री हो जाना एकदम से नहीं होता। ये सब चीज़ें टाइम लेती हैं। तो जब भी आपकी शादी होगी आप इस चीज़ को मानकर चलिए कि आप लोगों के बीच में झगड़े होंगे। इनफैक्ट शुरू शुरू में शादी में बहुत झगड़े होते हैं, बहुत ज़्यादा आर्ग्यू होते हैं दोनों तरफ से, क्योंकि आप दोनों लोग एक दूसरे के लिए नए होते हो, फैमिलीज डिफरेंट होती हैं, बहुत सारी चीज़ें एकदम न्यू होती हैं। वो रिश्ता जब आप एफर्ट लगाते हो, वो इंसान आपको समझता है, आप उसे समझते हो, तो वक्त के साथ में वो गहरा होता है, वक्त के साथ में उसमें प्यार बढ़ता है, उसकी खूबसूरती निखर कर आती है, अंडरस्टैंडिंग उभर कर आती है। वो सब चीज़ें टाइम लेती हैं। ऑल इन ऑल जो मैं कहना चाहती हूँ वो ये कि जो कॉन्सेप्ट है ना आपके दिमाग में एक परफेक्ट पार्टनर का, वो आप ख़त्म कर दीजिए। परफेक्ट पार्टनर आपको नहीं मिलने वाला। दूसरा, जब आपकी शादी होगी किसी से भी, चाहे आप लव मैरिज करते हैं या फिर अरेंज मैरिज करते हैं, तो स्टार्टिंग में आपके झगड़े होंगे, आपके आर्ग्यू होंगे, तो उन सब चीज़ों को ज़्यादा बढ़ाना नहीं, ज़्यादा महत्व नहीं देना। समझ के चलना कि नई नई अंडरस्टैंडिंग है आप लोगों की जो बढ़ने में टाइम लेगी, वो मैच्योरिटी आप लोगों में आने में टाइम लेगी। जो रिश्ता है वो वक्त के साथ में खूबसूरत होगा, प्यारा होगा, लेकिन उसमें टाइम लगेगा। तो थोड़ा सा इस चीज़ के लिए प्रिपेयर होकर चलें और परफेक्शन जैसी चीज़ अपने दिमाग से बिल्कुल निकाल दें। सो होप आपको समझ में आया होगा कि जिनके जो रिश्ते खूबसूरत होते हैं ना, वो होते नहीं हैं, वो उन्होंने एफर्ट करके बनाए हैं। और आपको भी शादी के बाद यही करना है, एफर्ट लगाना है, टाइम देना है, प्यार देना है, अंडरस्टैंडिंग देनी है, और वो रिश्ता भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा, ये बिलीव रखना है।